किस बात का अभीमान, किस बात का गर्वा, फिर से याद दोराना चाहता हूँ, दो सेकेंड में कितने जाते हैं, याद कराना पड़ता है, दो सेकेंड में तीन चले जाते हैं, और दूसरे वाक्य मैंने क्या कहा था, संदमनेर पर फोकस कर दिया तो, मुझे बता है, राजयस जी ने के साट सत्तर हजार की यहाँ, पॉपिलेशन पूरी है, तो तो वो तो दस घंडे की बात हो जाती है, किस बात का अभीमान, we are not even a speck of dust in the existence of this entire universe, यह पूरे ब्रह्मान में हमारा अस्तित्वा, एक speck of the dust, मतलब धूली का एक रजकन भी नहीं है, किस बात का अभीमान करना है, अपनी बुद्धिक आप अभीमान करते हो, एक screw यहाँ भगवान ने कम कर दिया तो, संगम दर में रेलेश्टेशन है, नहीं है, बस्टें तो होगा, हाँ, बस्टेंड को है, और रेल्वे स्टेशन की जिम्मेदारी मालपानी परिवार की है, आज यह प्रसंग में हम शुब संकल्प करते हैं, वो भी आ जाएगा, तो बस्टेंड है, एक स्कुरू डिला हो जाएगा, तो आप बस्टेंड पे एक छोटा सा बाउल लेके, वहाँ बीख मंगना चालू कर देगोगे, युल स्टार्ट डूइंगे, बीख मंगना चालू कर देंगे, पागल हो जाओगे, मतलब किसी भी बात का अभीमान जीवन में नहीं होना चाहिए, धन का अभीमान नहीं, कोई वैभाव का अभीमान नहीं, बुद्धी मत्ता का अभीमान नहीं, सिक्षन का अभीमान नहीं, कोई कला का अभीमान नहीं, अभीमान नहीं रखेंगे वो अटिट्यूड नहीं रखेंगे तो सभी के साथ नमरता से विवेक से आप पेशा सकेंगे और आपके सबंद उनके साथ बढ़िया रहेंगे मधूर रहेंगे और आपकी प्रगती और तरक्की का कारण वो सबंद बन जाएंगे सबी को हाथ जोड़ना सबी के साथ प्रेम से रहते हैं चलो किसी के साथ सभाव के सभाव की वास्तविक्ता से अगर न ठीक चला तो वो अपने आप में ठीक हैं हम अपने आप में ठीक हैं लेकिन उसका अउगुन बोलना उसके बारे में बुरी बाते करना वो हमारी खांदानी नहीं है That is not human dignity कि किसी के साथ नहीं जमा अगर तो कम सबंद रखना वो अपनी दुनिया में है मैं अपनी दुनिया में हूँ लेकिन उसकी चर्चा करना उसके बारे में बोलना और आपका गाउं तो छोटा है यहां तो कोई भी बात सुबह में बोलेंगे शाम तक पूरे गाउं में आप हसे मतलब बात तो सही है न यह मुमभई पुना तो है नहीं कि महीने तक पता नहीं चलता है कि कौन मरा कौन प्यादा हुआ तो छोटा सा है सुबह में कुछ बात चली तो शाम तक तो घर घर पहुच जाएगी तो यह नमरता और विवेक में यह बात नहीं आती प्रमुक्समी महारत ने सिर्फ यह लिखा ऐसी बात नहीं उनके जीवन में वरतन में हमने देखा है डेली में अक्षरदम आपने देखा 110 एकड जमीन पे यमुना के किनारे दिल्ली में पांच साल में प्रमुक्समी महारत ने यह प्रोजेक्ट पूरा किया विशार जमीन है तीन बड़ी प्रदर्शनी है अगर प्रमुक्समी महारत चाहते तो चौथी भी खड़ी हो सकती थी अच्यूमेंट्स ओफ प्रमुक्समी महाराज परदेश में अमेरिका में उनको 40 की टूदा सिटी मिली है लंडन की पार्लामेंट में उनका स्टेंडिंग ओवेशन के साथ सन्मान हुआ है केरेडा की पार्लामेंट में स्टेंडिंग ओवेशन के साथ सनमान हुआ है, केनिया की पार्लामेंट में हुआ है, बड़े-बड़े अंतरास्ट्रिय, रास्ट्रिय और राज्यक अक्षा के सनमान उनको प्राफ्थ हुए हैं, वो कोई बात आप देली अक्षरदाम में सद्गुन था सद्गुन की शक्ति थी कि हम किसी को भी वह विचार उन्होंने कभी आने नहीं दिया कि यह एक महापुरुष का जीवन होता है यह हम सीख सकता है तो नम्रता और विवेक जीवन में हमें इशा रखनले अटिट्यूट टूर्ट्स पीपल एक और अच्छी बात में आपको बताना चाहता हूं प्रमुक्त स्वाई महारदी एक वहां बेल्जयम में थे डॉक्टर शा के वहां उनका निवास था डॉक्टर शा ने उनको प्रश्ण पूछा कि स्वामी जम किसी व्यक्ति के साथ जब संपर्क में आते हैं कुछ काम करते हैं तब उसके अवगुन दुरगुन नजर में आ जानते हो आपके पास लोग निश्कपट भी होते हैं बात भी करते हैं अशिरवाद लेने के लिए अपने दोश्की भी बात करते हैं फिर भी दूसरी बार जब उस व्यक्ति को आप मिलते हो बहुत प्रैम से मिल सकते हो आशिरवाद भी देते हो अच्छी बाते भी कर सकते इसका कारण क्या है प्रमुक्षमी महारत ने बहुत सुंदर उत्तर दी आप ध्यान से सुनना प्रमुक्षमी महारत ने कहा कि जिस व्यक्ति के साथ आपको रहना है जीवन में जिस व्यक्ति के साथ जीवन में आपको काम करना है उस व्यक्ति में अगर निन्यान व्यावगु हो तो अभी वो मत देखना एक सद्गुण हो उस तरफ द्रस्टी रख के उसके साथ रहना और काम करना कि पता है आपके परिवार्जन जो है उसमें आप बदलाव ला पाएंगे कि सभाव प्रकुरुजी की बात नहीं कर रहा हूं कि अस्तित्व की बात कर रहा हूं आप अपने माता-पिता बदल सकते हो पती-पत्नी एक दूसरे को बदल सकते हैं उनके साथ ही जीना है और हमेशा मैक्सिमुम रेश्व सिक्स्टी-फॉर्टी का होता है हां पता चला मैं क्या बुला है मेड़ फॉर इच अदर कपल होते हैं न शेहर के उसमें भी 60-40 का रेश्यो होता है साथ प्रतीसद ठीक चलता है जमता है एक दूसरे को अच्छे लगते है और 40 प्रतीसद तो कॉम्प्रोमाईस खरके चलना पड़ता है अगली 2-3 रो में बड़े लोग बैठे हैं बुजर्ग बैठे मैं ठीक बोल रहा हूं क्या 40 परसंट तो कॉम्प्रोमेस चलता ही है 100 परसंट तो कोई नहीं है मेड फॉर इजदर कपल होते हैं बड़े बड़े शेर में उनको सन्मानित किया जाता है उनके भी डिवोर्स हुए मतलब व्यक्ति को समझ के अब नक्की है कि उसके साथ रहना ही है पती-पत्नी हो माबाप हो बाई-बहन हो अब हमारी ये परिवार्जन बने हैं कुछ पुर्व के कर्मा सबंध हैं कुछ प्रारब्द है तो उनके साथ पूरे जीवन का साथ निभाना वो नमरता और विवेक की बिना नहीं बन सकता और हावर्ड उनिवर्सिटी में रिस्टर्च के बाद एक लाख परिवार में दुनिया के 110 देशों में सर्वे हुआ और सभी को एक ही प्रश्ण पुछा गया कि what according to you is the greatest joy upon this earth मतलब आपके अनुसार प्रुथवी पे सबसे बड़ा आनंद क्या है 67% लोगों ने ये बताया कि पारिवारिक जीवन जिस परिवार जन के साथ हम रहते हैं जिस परिवार जन के प्रती हमें प्रेम और आधर हैं और उस परिवार जन को हमारे प्रती प्रेम और आधर है उनके साथ समय बिताना बैठना, बाते करना, समंद रखना, उससे बड़ा कोई आनन्द इस पृत्वी पे नहीं है, तो वो बड़ा जो सबसे आनन्द है वो लेने के लिए आपको परिवार में नमरता और विवेक के साथ रहना पड़ेगा, आप ये मत मानना कि मैं मैं ब्रेड विनर हूँ अपने प बड़ा हूँ, आयू में बड़ा हूँ, सबसे ज़्यादा पैसा लेके आता हूँ, सभी को मुझे रिस्पेक्ट देना चाहिए, नो, एवरी मेंस मिशन नम का एक पुस्तर के उसमें रेबेका बियर लिखती है, लेखी का बहुत अच्छी बात लिखती है, उन्होंने कहा कि परिवार में दो महीने का छोटा बच्चा है, उसका हिस्सा भी पारिवारिक आनन्द के लिए सबसे बुजूर्गे उससे कोई कम नह आड़ी